हेलो दोस्तों, आज का हमारा क्वेश्चन है a sample of clay taken from a natural stratum. दोस्तों ये नेचुरल सॉइल लिया गया जहाँ पे वो पार्शली सैचुरेटेड था और जब इसको टेस्ट किया गया लेबोरेटरी में कुछ रिजल्ट आया जो हमको यहाँ पर दिया हुआ है। जो स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ सॉइल था वो आया 2.6, यहाँ पे मतलब की हो गई जे की वैल्यू। जो wet weight of soil sample था मतलब कि कैपिटल डब्ल्यू हो गया 2.50 न्यूटन, और dry weight of sample मतलब दोस्तों यहाँ पे आया 2.10 न्यूटन, मतलब कि ये हो गया जो हमारा सॉइल क्या था सो ड्राई था मतलब कि डब्ल्यू एस आया। एंड वॉल्यूम ऑफ सैंपल जो हमारा वॉल्यूम था जिसका आयतन था वो आया था 150 cm3। तो दोस्तों ये हमारा हो गया टोटल वॉल्यूम। अब अगर हम इसको सॉल्व करते हैं तो देखते हैं पहले दिया क्या हुआ है, ये हमको सारा चीज़ दिया हुआ है जो यहाँ पे हमका हम यहाँ पे लिखे हुए हैं। अब इसको सॉल्व करते हैं, वाटर कंटेंट निकालते हैं। दोस्तों हमको पता है वाटर कंटेंट होता है W upon W weight of water upon weight of solid. हमको क्योंकि वेट ऑफ वाटर निकालना है तो हम टोटल वेट में से टोटल वेट ऑफ सॉलिड निकाल देंगे तो हमारा पता चल जाएगा वेट ऑफ वाटर, और यहाँ पे डब्ल्यू एस हमको दिया ही है, ये हमारा जो हो जाएगा। तो ये चीज़ हमने यहाँ पे किया 2.5 माइनस 2.1 अपॉन 2.1, इसको 100 में मल्टीप्लाई किया क्योंकि हमको परसेंट में चेंज करना है, तो ये हो जाएगा हमारा दोस्तों 19.05%। अब यहाँ से हम बल्क यूनिट में निकालेंगे। बल्क यूनिट क्या है कि gamma equal to W upon V, total weight upon total volume. Total weight हमारा 2.50 था और टोटल वॉल्यूम था 150 cm3। हमने इसको सॉल्व किया तो आया 0.167। अब दोस्तों जब हमने इसको चेंज किया तो ये था one six three point zero point one six three seven कुछ ऐसा करके आया था न्यूटन पर सेंटीमीटर क्यूब में। अब हमने इसको टेन टू पावर माइनस थ्री से डिवाइड कर दिया इसको किसमें, किलोन्यूटन में चेंज करने, मीटर क्यूब में के लिए, तो हो गया 16.38 किलो न्यूटन पर मीटर क्यूब। तो हमारा ये बल्क यूनिट वेट ये निकल के आ गया। अब यहाँ से हम गामा डी निकाल लेंगे, गामा डी की वैल्यू। अब यहाँ से गामा डी की वैल्यू हो गई gamma upon one plus W, तो यहाँ से वैल्यू आ जाएगी 16.38 अपॉन वन प्लस zero point nine zero five, ये हमारा क्या है वाटर कंटेंट। तो गामा डी इक्वल टू हमारा हो जाता है 13.76। दोस्तों हम यहाँ पे जो फार्मूले यूज कर रहे हैं आप उसको याद हो तो आप यहाँ से इसको स्क्रीनशॉट ले लीजिए और आप इसको देखते रहिए। हमने यहाँ जो फार्मूला यूज किया अभी गामा डी इक्वल टू वो था gamma upon one plus W, लेकिन अब जो फार्मूला यूज करेंगे क्योंकि ये भी एक फार्मूला है G upon G gamma W upon one plus E, तो अब यहाँ पे हमको ई मिल जाएगा कि हमारा ई कितना है, वाइड रेशियो क्या है, इसीलिए हमने ये फार्मूला यूज कर रहे हैं अब यहाँ पे कि गामा डी की वैल्यू तो वही रहेगी, तो इसलिए यहाँ पे हमको ई की वैल्यू पता चल जाएगी। गामा डी हमारा हो गया thirteen point seven six into G की वैल्यू टू पॉइंट सिक्स यहाँ पे दिया ही हुआ है और गामा डब्ल्यू नाइन पॉइंट एट में रखे क्योंकि हमको यहाँ पे किलोन्यूटन पर मीटर क्यूब में चाहिए आंसर। वन प्लस ई, तो one plus E equal to हो जाएगा, इसको हमने इधर किया इसको यहाँ पे ट्रांसफर कर दिया two point six into nine point eight one upon thirteen point seven six, तो ये वैल्यू हमारी निकल के आई वन पॉइंट एट फाइव फोर। अब यहाँ पे क्या हुआ, ई इक्वल टू जब हम पता करेंगे तो इधर ट्रांसफर हो जाएगा, यहाँ पे माइनस वन होगा तो ये हो जाएगा zero point eight five four. तो ये ई पता चल गया। अब डिग्री ऑफ saturation हम निकालेंगे S E equal to W into G से, तो एस इक्वल टू हो जाएगा डब्ल्यू जी अपान ई। तो ई की यहाँ पे अभी हमको सभी वैल्यू पता है तो हम सबको पुटअप कर देंगे। वाटर कंटेंट हमारा कितना अभी निकाले थे जीरो पॉइंट, यहाँ पे अगर डेसिमल चेंज करें तो आ जाएगा zero point one nine zero five, G की वैल्यू टू पॉइंट सिक्स, ई हमने यहाँ से निकाला तो हो गया zero point eight five four. तो यहाँ पे हमारी जो वैल्यू आई डिग्री ऑफ saturation की जीरो पॉइंट फाइव एट, मतलब कि अगर हम इसको चेंज करें तो फिफ्टी एट परसेंट। तो यही हमको यहाँ पूछ रहा था compute the degree of saturation, तो ये हमारा निकाल आया। तो थैंक यू दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक कमेंट करना ना भूलिए।